हे गाइस, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसी रेमेडी जो आपकी स्किन को इंस्टेंट वाइट कर देगी, ब्राइट कर देगी, साथ ही साथ आपकी जो स्किन है ना वो ग्लोइंग होना स्टार्ट हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूँ अलीज़ा। चलिए स्टार्ट करते हैं मज़ेदार से इन्फॉर्मेटिव वीडियो बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। आपने एक बोल ले लेना है, उसके बाद आपने हमारा जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट है आपने लेना है कोई सा भी मॉइस्चराइज़र आप ले सकते हो जो आपने डेली बेसिस पर यूज़ कर करते हो, आपने वो ले लेना है। बिल्कुल इतनी ही क्वांटिटी होनी चाहिए, क्वांटिटी आपने आगे पीछे नहीं करनी है। अच्छा, बोल थोड़ा सा गीला था इसलिए मैंने इसमें कुछ ऐड नहीं किया है, ठीक है। इसे आपने अच्छे से बोल में फैला लेना है ताकि हम जो भी इंग्रेडिएंट इसमें ऐड करें ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए। मैंने पॉन्ड्स का लाइट मॉइस्चराइज़र लिया, आप कोई सा भी मॉइस्चराइज़र ले सकते हो। उसके बाद जो हमारा अगला इंग्रेडिएंट है आपने इसमें ऐड करना है एक से दो चम्मच भर के बेसन का ग्राम फ्लोर आपने इसमें ऐड करना है। अच्छा, जब भी आप बेसन या मैदा कुछ भी यूज़ कीजिए ना तो सबसे पहले आपने उसे छान लेना है क्योंकि इसमें गुठलियाँ होती हैं वो नहीं होनी चाहिए। इसे आपने ऐड करने के बाद अच्छी तरीके से छानने के बाद इसमें ऐड करना है और फिर आपने इसे अच्छे से इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर देना है। जब आप मिक्स करोगे कुछ इस तरीके की शक्ल में हमारे पास बनकर आ जाएगा। अगला जो इंग्रेडिएंट है आपने इसमें ऐड करनी है जी तिब्बत क्रीम। थोड़ी सी आपने ऐड करनी है, ज़्यादा ऐड नहीं करनी है। इनकेस अगर आपके पास ये मौजूद नहीं है तो आप इसकी जगह कोई भी डेली क्रीम यूज़ कर सकते हो, जो भी डेली डिफेंस क्रीम आप यूज़ करते हो डेली बेसिस पे आप वो इसमें ऐड कर सकते हो। इतनी ही आपने इसमें ऐड करनी है, ज़्यादा ऐड नहीं करनी है। इसे आपने इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। इसे मिक्सिंग करने के बाद हमारा जो अगला इंग्रेडिएंट है आप सबके पास मौजूद होगा। मैंने इसमें पानी ऐड किया है, ठंडा पानी आपने इसमें ऐड करना है, बिल्कुल इतना ही ऐड कीजिएगा, आहिस्ता आहिस्ता करके ऐड करना है, कोई भी लम्स नहीं बनना चाहिए इसमें। इसे आपने अच्छे से मिक्स कर देना है। तकरीबन एक से दो चम्मच के करीब मैंने इसमें पानी ऐड किया है और फिर हमने इसमें अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर दिया है। कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए। फ़ाइन सा हमारे पास क्रीम बनकर रेडी हो चुकी है, आप देख सकते हैं कोई भी लम्स नहीं है, बिल्कुल फ़ाइन सी क्रीम बनकर रेडी हो गई है। अच्छा, तो अब आपने इसमें क्या ऐड करना है, अगला जो इंग्रेडिएंट है आपने इसमें ऐड करना है जी इवोन का एक कैप्सूल, ठीक है। अगर आप ज़्यादा ब्राइटनिंग चाहते हैं तो इसमें वाइटनिंग कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं। ये ड्राई स्किन वालों के लिए है, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आपने इसमें इवोन का कैप्सूल ऐड करना है। अगर आप ज़्यादा ब्राइटनिंग चाहते हैं तो आप इसमें वाइटनिंग कैप्सूल ऐड कर सकते हैं, दोनों ऑप्शनल है, ठीक है। उसके बाद जो हमारा अगला इंग्रेडिएंट है आपने इसमें ऐड करना है जी वाइटनिंग पाउडर। मैंने सॉफ्ट टच वालों का वाइटनिंग पाउडर लिया, आप कोई से भी ब्रांड का वाइटनिंग पाउडर ले सकते हैं। इन केस अगर आपके पास वाइटनिंग पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगह जो ब्लीच के साथ एक्सीलेटर दिया जाता है ना, आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हो। बिल्कुल इतनी ही क्वांटिटी होनी चाहिए। देखिए बिल्कुल एक पिंच के करीब मैंने इसमें ऐड किया है। और फिर आपने इसे अच्छी तरीके से इस मिक्सचर में मिक्स कर देना है। इसका कोई भी जो छोटा छोटे ज़र्रे होते हैं ना बिल्कुल नहीं रहने चाहिए, बिल्कुल मेल्ट हो जाना चाहिए। अच्छे से ये मिक्स हो जाए। फिर आपने इसे कैसे अप्लाई करना है, इसकी एप्लीकेशन का तरीका देखना है, इसे स्टोर कर सकते हैं या नहीं, सारी चीज़ें मैं आपको वीडियो में ही बताऊंगी। अच्छा, एक बात बताती चलूँ, अगर आप वाइटनिंग के लिए कोई क्रीम बाय करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे कॉल कीजिए। चलें जी, रेमेडी को कंटिन्यू करते हैं। इसे आपने अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे अप्लाई कैसे करना है, सबसे पहले अपने फेस को वॉश करना है। गंदे फेस पर इसे आपने बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है, ठीक है। अपने फेस को अच्छी तरीके से वॉश कर लीजिए, फिर एक फ्लैट सा ब्रश लीजिए, उसके बाद अपने पूरे फेस पर अपने हाथों पैर पर इसे अपने अप्लाई कर लेना है, ठीक है। अच्छे से आपने थिन लेयर अप्लाई करनी है, उसके बाद आपने इसे सूखने के लिए छोड़ देना है, ठीक है। जब ये बिल्कुल सूख जाए ना तो बिल्कुल इस तरीके का हो जाएगा। इसे आपने दस से पंद्रह मिनट सूखने देना है, ज़्यादा आपने देर से नहीं लगाना है।
अच्छा, ये जो रेमेडी मैंने आपके साथ शेयर की है ना, इसे आपने सिर्फ हफ्ते में एक मरतबा यूज़ करना है, ज़्यादा यूज़ आपने बिल्कुल भी नहीं करना है। जब ये अच्छे से सूख जाए तो इसे आपने वेट स्पंज की हेल्प से इसे रिमूव कर देना है। उम्मीद करूँगी वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अच्छा, इसे आप स्टोर बिल्कुल भी नहीं कर सकते हो क्योंकि हमने इसे फ्रेश बनाना है, फ्रेश ही यूज़ करना है। कोई भी हमने इसमें ऐसा इंग्रेडिएंट ऐड नहीं किया है जो बिल्कुल स्टोर हो सके। ये रेमेडी जब आप यूज़ करोगे ना, जब आप इसे रिमूव करोगे आपको इंस्टेंट वाज़े रिजल्ट मिलेंगे। उम्मीद करूँगी वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह और अपना ख्याल रखिएगा।